करेंगे। तो देखिए रायबरेली से rahul gandhi चुनाव जीत गए हैं, ये अच्छी खबर रायबरेली की है, रायबरेली से rahul gandhi के लिए है। बहराइच से bjp प्रत्याशी आनंद गौड़ जीत गए हैं। नगीना से चंद्रशेखर आजाद की जीत हो गई है। rahul gandhi की देखिए यूपी में वापसी हो गई है। अब लखीमपुर खीरी से सपा के उत्कर्ष वर्मा जीत गए हैं। यहां पर अजय मिश्रा टेनी को हार का सामना करना पड़ा। अमेठी से congress प्रत्याशी किशोरी लाल शर्मा की जीत हो गई है। smriti irani हार गई हैं। दो हज़ार चौदह में rahul gandhi से smriti irani हारी, दो हज़ार चौदह में अमेठी की सीट smriti irani हारी तो उन्होंने कड़ी मेहनत करके दो हज़ार उन्नीस में जीत दर्ज की और अब दो हज़ार चौबीस में किशोरी लाल को उतारा congress पार्टी ने आ, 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 अमेठी में smriti irani के सामने, लेकिन smriti irani नहीं जीत पाई और अपनी सीट को वो नहीं बचा पाई। अमेठी की सीट को लेकर बार बार ये कहा जा रहा था कि rahul gandhi यूपी छोड़कर चले गए हैं, लेकिन rahul gandhi रायबरेली में यूपी वापस आ गए और अमेठी की सीट अब smriti irani भी हार गई हैं। तो ये देखिए बड़ी जानकारी लगातार सामने आ रही है। एक और बड़ी खबर, अमेठी से bjp प्रत्याशी smriti irani की हार हो गई है और यहां पर किशोरी लाल जीत गए हैं। मैनपुरी से bjp प्रत्याशी जयवीर सिंह देखिए चुनाव हार गए हैं। बड़ा चेहरा भारतीय जनता पार्टी के मंत्री भी, और अजय मिश्रा टेनी की भी हार हो गई है। यहां पर लखीमपुर खीरी से भी bjp के लिए अच्छी खबर सामने नहीं आ रही है। मैनपुरी से भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी जयवीर सिंह को भी हार का सामना करना पड़ा। आ, मैनपुरी की बात करें या अमेठी की बात करें, बड़े चेहरे भारतीय जनता पार्टी की तरफ से यहां पर चुनावी मैदान में उतरे, लेकिन उनको हार का सामना करना पड़ा है। तो ये बड़ा झटका भारतीय जनता पार्टी के लिए माना जा सकता है, क्योंकि अभी देखिए एनडीए, जो आप टैली में लगातार स्क्रीन पर देख रहे हैं मेरे दाईं ओर, एनडीए को अड़तीस सीटें, india alliance को इकतालीस सीटें और अदर्स को एक सीटें अभी तक के रुझानों में, अभी तक के नतीजों में सामने आ रही हैं। यानी कि जो इंडिया का आंकड़ा है, जो I N D I A गठबंधन का आंकड़ा है, वो एनडीए गठबंधन से भी आगे निकलता हुआ अभी तक के नतीजों में नजर आ रहा है। और शुरुआती तौर पर अगर हम तस्वीर को देखें ओवरऑल पूरे देश में, तो इंडिया गठबंधन और एनडीए एक दूसरे को टक्कर देते हुए नजर आ रहे थे और अच्छी खासी सीटें इंडिया गठबंधन इस बार जीतता हुआ नजर आ रहा। खासकर उत्तर प्रदेश की अगर हम बात करें तो यहाँ पर एक अच्छा प्रदर्शन समाजवादी पार्टी और rahul gandhi की तरफ से, congress पार्टी की तरफ से किया गया। दो लड़कों की जोड़ी का लगातार जिक्र हो रहा था एक बार फिर कि यूपी में दो लड़कों की जोड़ी आ गई है, क्या कुछ कमाल कर पाएंगे, नहीं कर पाएंगे, तो क्या इंपैक्ट रहा, क्या rahul gandhi की यात्राएं कारगर साबित हो गई, bjp क्या अपनी योजनाओं के दम पर जो भरोसा करके बैठी हुई थी कि हम अपनी योजनाओं के दम पर, लाभार्थी वर्ग के दम पर अपनी सीटों को बचा लेंगे या फिर अपनी सीटों में बढ़ोतरी कर लेंगे, वो एक आत्मविश्वास में bjp फंस गई और वहां पर उनको हार का सामना करना पड़ा। ये तमाम सारे सवाल अब इन्हीं को लेकर लगातार चर्चा भी होगी, एनालिसिस भी होगा कि आखिर जो अस्सी सीटें जीतने की बात bjp की तरफ से कही जा रही थी, आखिर उनमें क्यों bjp कामयाब नहीं हो पाई है। अस्सी सीटों पर जो लगातार मुकाबला था उस मुकाबले में bjp कैसे पीछे रह गई है, ये तमाम सारे सवाल हैं। आज हम इन्हीं सवालों को समझने की कोशिश करेंगे, क्योंकि लगातार जो खबरें यूपी की इन अस्सी सीटों से सामने आ रही हैं, एक एक सीट का हाल हम आपको बता रहे हैं, एक एक सीट का नतीजा भी धीरे धीरे करके सामने आ रहा है। ये जो ये जो ये जो नतीजा है ये भारतीय जनता पार्टी के लिए बेहद चौंकाने वाला भी है और bjp के लिए एक बड़ा झटके के तौर पर भी इसको देखा जा सकता है। क्योंकि यूपी में एनडीए की बात करें तो उनतीस उनतालीस सीटों तक ये आंकड़ा है और इंडिया का चालीस सीटों का आंकड़ा, यानी कि मामला बराबरी पर चल रहा है। हम कहें कि bjp बात तो ये कर रही थी कि हम अस्सी तक जाएंगे, लेकिन bjp की जो सीटें हैं वो आधी लगभग होती हुई नजर आ रही हैं, आधी से आप थोड़ी सी ज्यादा इनको कह सकते हैं, क्योंकि bjp को उम्मीद सबसे ज्यादा उत्तर प्रदेश से थी। उत्तर प्रदेश में ऐसा आखिर क्या कुछ हुआ, उत्तर प्रदेश में कौन सा मुद्दा bjp का नहीं चला, किन मुद्दों पर जनता की नाराजगी रही या किन मुद्दों पर समर्थन इंडिया का विपक्षी गठबंधन का किया जनता ने, ये तमाम सारी जो बातें हैं वो अब लोगों के जहन में हैं। और देखिए, सबसे बड़ी बात यह है कि कई ऐसी महत्वपूर्ण सीटें हैं जहां पर भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी जीतने के लिए संघर्ष करते हुए नजर आए हैं। कई ऐसी सीटें हैं जहां पर पेंच फंसता हुआ नजर आ रहा है। हम मेरठ की बात कर लें तो अरुण गोविल को वहां से bjp ने उतारा। शुरुआती रुझानों में लगातार अरुण गोविल पीछे चलते हुए नजर आ रहे थे, लेकिन अभी खबर सामने आ रही है कि अरुण गोविल आगे चल रहे हैं, लेकिन मार्जिन जो है वो आगे चलने का बहुत कम नजर आ रहा है। rahul gandhi के जीत के अंतर की हम रायबरेली में बात करें तो वो बहुत ज्यादा है। rahul gandhi का जीत का अंतर अच्छा खासा, तो congress पार्टी की तरफ से जो अपील या फिर सोनिया गांधी ने जो अपील की, क्या rahul gandhi को उसका फायदा मिल गया, या फिर जो परंपरागत सीट रायबरेली congress पार्टी की रही उस पर rahul gandhi जीतने में कामयाब हो गए, तो अमेठी को लेकर क्या कुछ एनालिसिस होगा अब आगे चलकर इसको भी हम समझने की कोशिश करेंगे। मैनपुरी में भी एक बड़ा झटका लगा है, हालांकि ये समाजवादी पार्टी की परंपरागत सीट रही है, वहां पर ज़रूर जयवीर सिंह को उतार दिया bjp ने, लेकिन हार का सामना जयवीर सिंह को भी करना पड़ा है। उधर लखीमपुर खीरी की बात करें तो अजय मिश्र टेनी को भी हार का सामना करना पड़ा है। यानी कि आ, हम कहें कि जो सहयोगी दल भारतीय जनता पार्टी के रहे वो भी कुछ कमाल नहीं कर पाए हैं। पश्चिमी उत्तर प्रदेश की हम बात करें या हम पूर्वांचल की बात करें तो bjp को एक बड़ा झटका साफ तौर पर लगता हुआ नजर आ रहा है। इस झटके के पीछे के का, आखिर कारण क्या कुछ है, ये तमाम सारे सवाल लगातार लोगों के जहन में सामने आ रहे हैं। क्योंकि खबरें ये भी आ रही हैं कि अभी भी कई सीटों को लेकर पेंच भी फंसा हुआ है और इसके साथ ही देखिए मुरादाबाद से भी खबर सामने आ रही है। मुरादाबाद में सपा प्रत्याशी जियाउर रहमान बर्क की मतगणना भी पूरी हो गई है। संभल से भी खबर सामने आ रही है, जब लगभग उनकी जीत तय मानी जा रही है। इसके साथ ही विक्ट्री बनाते हुए सपा कार्यकर्ता मतदान मतगणना स्थल पर भी पहुंच गए हैं। वो लगातार जीत की बधाई भी दे रहे हैं अभी से ही, और खुशियों का सिलसिला भी अब समाजवादी पार्टी खेमे में उत्तर प्रदेश के अंदर शुरू हो गया है। इसके साथ ही फैजाबाद लोकसभा सीट की हम बात करें, चूंकि अयोध्या पूरे चुनाव भर में एक केंद्र बिंदु रहा है, खासकर यूपी में अयोध्या को लेकर bjp को क्या संघर्ष करना पड़ेगा ये शायद किसी ने सोचा नहीं था। आ, आ, या फिर हम आ, अयोध्या के बाद आ, बाकी सीटों की, आसपास की सीटों की बात कर लें तो वहां पर भी भारतीय जनता पार्टी बहुत ज़्यादा खास कमाल करती हुई नजर नहीं आ रही। या फिर ओवरऑल अगर हम अस्सी सीटों के आंकड़े को देखें तो bjp कहीं ना कहीं डिफीट खाती हुई नजर आ रही है। तो कुल मिलाकर ये कहा जा सकता है कि जो चार सौ पार के नारे की बात लगातार की जा रही थी, यूपी से अस्सी सीटों को जीतने की बात की जा रही थी, यहां एक बड़ा झटका bjp को लगा है। और देखिए फतेहपुर सीकरी का अपडेट भी सामने आया अभी थोड़ी देर पहले, तेईसवां राउंड यहां पर चल रहा और लोकसभा सीट जो फतेहपुर की है उसमें bjp प्रत्याशी राजकुमार चाहर फिलहाल उन्नीस हजार उन्नीस बीस हजार लगभग वोटों से आगे चलते हुए नजर आ रहे हैं। तो कुल मिलाकर अलग अलग क्षेत्रों का आंकड़ा लगातार सामने भी आ रहा है। कहीं से bjp की लिए अच्छी खबर है तो कहीं से congress पार्टी या समाजवादी पार्टी के गठबंधन के लिए भी अच्छी खबर है। लेकिन ओवरऑल अगर हम देखें तो bjp के लिए एक बड़ी मुश्किल भी हो सकती है आगे के लिए कि bjp को उत्तर प्रदेश से आकर इतनी निराशा हाथ लगी है, तो आने वाले वक्त में कैसे bjp आगे चुनावों की तैयारी करेगी। तो देखिए आगरा से एस पी सिंह बघेल क्या कुछ कह रहे हैं, इंडिया न्यूज संवाददाता ने उनसे बातचीत की है। यूपी की इन अस्सी सीटों के नतीजों को लेकर, लोकसभा चुनाव के नतीजों को लेकर क्या एस पी सिंह बघेल ने कहा है, जरा आप वो भी सुनिए।
स्टार प्रचारक और आगरा लोकसभा सीट से प्रत्याशी एस पी सिंह बघेल जी हमारे साथ है। सर, एक लाख की लीड इस समय चल रही है आपकी, क्या कहेंगे इसको लेकर?
हाँ, मैं माननीय प्रधानमंत्री जी का, माननीय नड्डा जी का, अमित शाह जी का, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री जी का और संगठन का खासतौर से और आगरा की महानतम जनता का धन्यवाद देना चाहूँगा कि अभी आधे राउंड भी नहीं हुए, इस दौरान एक लाख इक्यावन हजार की लीड हो गई है। तो मैं कृतज्ञता ज्ञापित करना चाहूँगा और अपने हाईकमान के साथ आगरा की जनता का आभार प्रकट करना चाहूँगा।
सर, जो एग्जिट पोल थे वो, वो कहीं ना कहीं जिस प्रकार दिखाए जा रहे थे तो उसके उलट चीजें चल रही हैं, अलग से दिख, दिख रही हैं कुछ चीजें, क्या दिख रहा है?
अब जनता का निर्णय सर्वोपरि होता है, जो भी है चार पाँच बजे तक पिक्चर बहुत क्लियर हो जाएगी। अभी डेढ़ बज रहा है, अभी जो लोग बहुत नेक टू नेक लड़ रहे हैं वो ऊँट किसी भी करवट में बैठ सकता है, लेकिन आगरा लोकसभा के किसी भी राउंड को भारतीय जनता पार्टी नहीं हारी है। और खुशी की बात है कि जो एक एटा में हमारी खुल रही है, मैं अभी वहाँ से आ रहा हूँ, नब्बे किलोमीटर दूर जलेसर में, वहाँ भी हम इसमें जो है लगभग बराबर हैं।
कहने के जिस प्रकार से पूरे उत्तर प्रदेश में अस्सी सीटों की बात की जा रही थी, लेकिन कहीं ना कहीं काफी जो बड़े चेहरे हैं वो भी पीछे चल रहे हैं।
अब जनता से ऊपर कुछ नहीं है, जनता कुछ बातें हम समझाने में सफल नहीं हुए और कुछ झूठी अफवाह फैलाने में वो लोग सफल हो गए। जो मेरा अपना निजी है कि ये सपा बसपा का गठबंधन नहीं था, लेकिन ये अघोषित गठबंधन, ये मैं बहुत बड़ी बात कर रहा हूँ, ये अघोषित गठबंधन हो गया है जिसमें जलेसर विधानसभा में मैं नब्बे हज़ार पर हूँ इस समय अभी, और नब्बे हज़ार पर समाजवादी पार्टी है और बीएसपी नौ हज़ार पे है।
टोटल जी जी
तो इतना पीछे होने की उसकी हैसियत नहीं है। एक समय बीएसपी नंबर दो पे आई नौ हज़ार, एक बार उनका एमएलए केवल छप्पन वोट से आ रहा है और आज कोई निर्दलीय ढंग का लड़ जाता तो वो ज़्यादा वोट पाता। तो इसका मतलब कि इस अफवाह पे कि बाबा साहब का संविधान को जो है बदल देंगे और आरक्षण, उस पर उन्होंने, जैसे एक बार होता था ना मुस्लिम लोग वोट डालते थे जो भाजपा को हरा रहा है, इसी प्रकार से बहुत से लोगों ने जो भाजपा को हरा रहा है उसको वोट डाल दिया और अपनी मूल पार्टी को छोड़ दिया।
तो ये थे एस पी सिंह बघेल हमारे साथ, जिन्होंने साफ तौर पर कहा है कि जो लीड है वो।